हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज मजा आ जाएगा। मैं फाइनल अकाउंट्स को यहां से स्टार्ट करता हूं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। अगर आपने commerce को चुना है तो समझ लीजिएगा कि commerce में अगर सबसे अच्छा टॉपिक है या सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो वह है फाइनल अकाउंट, जिसको हम अंतिम खाते कहते हैं। चाहे आपका टेंथ हो, चाहे आपका अलेवेंथ हो, चाहे आपका बीकॉम हो, चाहे आपका बीबीए हो, चाहे आपका एमबीए हो, हर जगह पर आपके लिए फाइनल अकाउंट मिलेगा। आप जानते हो कि फाइनल अकाउंट क्यों होता है? क्योंकि बिजनेस को सही से रन करने के लिए सबसे जरूरत होती है हिसाब किताब रखने की। हर व्यापारी चाहता है कि भाई उसको कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, इसकी पूरी पूरी जानकारी मिल सके। और सिर्फ यही एक ऐसा तरीका है अंतिम खाते बनाने के द्वारा कि व्यापारी को सही से पता चल पाता है कि वो प्रॉफिट में जा रहा है या लॉस में जा रहा है। हमारा पूरा सब्जेक्ट commerce है क्या, पहले ये समझेंगे, इसके बाद में फिर महत्व समझ पाओगे कि अंतिम खाते का क्या महत्व है। तो आइए शुरू करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है फाइनल अकाउंट। हाई स्कूल से लेकर के और आगे तक की पूरी commerce का सबसे महत्वपूर्ण चैप्टर। बहुत जगह से आपने देखा होगा, लेकिन यहां देखिए हमारे यहां पर आने के बाद में आपको ऐसा लगेगा कि फाइनल अकाउंट रटना नहीं है, सिर्फ दिमाग से समझना है। ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि फाइनल अकाउंट आपसे माफी मांगेगा कि भाई हाँ हम बन करके तैयार हो रहे हैं। ओके, बस समझिए ध्यान से हम क्या समझाना चाह रहे हैं आपके लिए। ओके, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं भाई अंतिम खाते का अर्थ क्या होता है। हालांकि इससे संबंधित और भी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिल जाएंगे। और बीकॉम में जब से ये रखा है सिलेबस में, तब से समझ लो कि अंतिम खाते की डिमांड और ज़्यादा बढ़ गई है। तो बीकॉम के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए अंतिम खाते को मैंने चुटकी में समझाया था। और ये वीडियो चाहे हाई स्कूल वाले देख रहे हो, चाहे बीकॉम वाले देख रहे हो, चाहे अलेवेंथ वाले देख रहे हो, चाहे एमबीए वाले देख रहे हो, सबके लिए एकदम वरदान साबित होगी। और समझ जाओगे कि भाई अंतिम खाते आज क्लियर हुआ कि कैसे बनते हैं। तो अंतिम खाते का अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ इस तरह से लिखोगे। हालांकि इन सब की जो थ्योरी है पीडीएफ के थ्रू, जो लोग जुड़े हुए हैं उनको पीडीएफ के थ्रू हम पहुंचा ही रहे हैं, और जो लोग जुड़े हुए हैं उनके पास में हमने पहुंचा दी है। अंतिम खाते दो शब्दों से मिलकर के बना है, अंतिम प्लस खाते। अंतिम का मतलब होता है पूरे वर्ष भर जितने लेन देन चल रहे होते हैं उन वर्ष के अंतिम वाले दिन तक जितने भी लेन देन हुए हैं उन सब के लेन देनों से परिणाम जानने के लिए जो खाते तैयार किए जाते हैं उन्हें हम अंतिम खाते कहते हैं। तो अंतिम खाते कुछ और नहीं है, प्रत्येक व्यापारी पूरे वर्ष भर व्यापार करता है और व्यापार करने के बाद में उसके अंदर ये जिज्ञासा रहती है कि उसे पूरे वर्ष में कितना लाभ हुआ, कितनी हानि हुई, कितनी रोकड़ आई, कितनी रोकड़ गई, संपत्तियों में वृद्धि हुई, पूंजी में वृद्धि हुई या कहीं नुकसान हुआ, वो सारी बातें उसको पता चल सके। तो जिन खातों के माध्यम से उसको ये सब चीज़ें पता चलती हैं उन्हीं खातों को हम अंतिम खाते कहते हैं। ओके, और संक्षेप में एक डेफिनेशन इसकी ज़रूर लिख देना। आ, कुछ बुक्स में डेफिनेशन नहीं मिलती है तो बच्चे अपनी तरफ से लिख देंगे क्या कि वर्ष भर व्यापार करने के बाद में ये जानने के लिए कि व्यापारी को कितना लाभ अथवा कितनी हानि हुई, जो खाते तैयार किए जाते हैं उन्हें हम अंतिम खाते कहते हैं। ओके, तो क्लियर हो गया कि अंतिम खाते क्या है। अब बात करते हैं अंतिम खाते के बाद अंतिम खाते में बनाए जाने वाले खाते, ठीक। और इसमें बच्चे ये सोचते हैं कि मात्र तीन चीजें बनती हैं, व्यापार खाता, लाभ हानि खाता और आर्थिक चिट्ठा। एक सेकंड के लिए माफी चाहेंगे थोड़ा सा डिस्टर्ब के लिए। तो यहाँ पर अभी हम आ, अंतिम खाते में बनाए जाने वाले खातों की बात कर रहे थे। तो बेटा अंतिम खाते में बनाए जाने वाले जो खाते होते हैं वो देखिए कितने होते हैं। सबसे पहली बात बताएँ, देखो डीपली नॉलेज हमारे चैनल पे मिलेगा और बहुत सरल भाषा में मिलेगा। ओके, जो चीज़ें यहाँ मिलेंगी हर जगह पर नहीं मिलेंगी। हमारे चैनल पे एक तो इजी लैंग्वेज प्लस हेडिंग्स हर टॉपिक की आपको सबसे ज़्यादा, और दूसरा जो समझाने का तरीका है हम ये कोशिश करते हैं कि सारा का सारा हमारे स्टूडेंट को समझ में आए। तो जब अंतिम खाते में बनाए जाने वाले खातों का नंबर आए तो सबसे पहले नंबर पे होता है निर्माणी खाता, ठीक। कौन सा? निर्माणी खाता, इसे मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी कहते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे होता है हमारा कौन सा? व्यापार खाता। तीसरा होता है यहाँ पर लाभ हानि खाता, और चौथे नंबर पे होता है खाता नहीं होता है, क्या होता है? आर्थिक चिट्ठा, ठीक। लेकिन मोस्टली क्या होता है, निर्माणी खाता बनाता कौन है? वो कंपनियाँ जो सिर्फ माल बना करके और थोक विक्रेताओं को बेच देती हैं, उनके लिए एक खाता बनाना होता है निर्माणी खाता। निर्माणी खाता जैसा कि इसके नाम से ही स्पष्ट है, निर्माण करने से संबंधित आने वाले समस्त व्ययों को स्पष्ट करने के लिए जो खाता बनाया जाता है उसे हम कहते हैं क्या? निर्माणी खाता। फिर से समझेंगे कि किसी भी वस्तु का, किसी भी उत्पादन का निर्माण करने हेतु या निर्माण करने में आने वाले समस्त व्ययों का लेखा जोखा करने हेतु जो खाता बनाया जाता है उसे हम कहते हैं निर्माणी खाता।
अब चूंकि निर्माणी खाता जो लोग बनाते हैं, हैं, उसका जो बैलेंस है वो ट्रांसफर कहाँ होता है, जाकर के व्यापार खाते में होता है। तो जितनी भी कंपनियां हैं वो माल बनाती हैं और साथ-साथ में अपने आप बिजनेस भी करती हैं। इसी कारण से निर्माणी खाते को बहुत कम बनाया जाता है। ओके, बनाया जाता है निर्माणी खाते के स्थान पर कौन सा, व्यापार खाता। अरे इसका भी बैलेंस व्यापार खाते में ही ट्रांसफर होता है, ये सब एक दूसरे में ट्रांसफर होते हैं। निर्माणी का व्यापार में, व्यापार का लाभ हानि में, लाभ हानि का आर्थिक चिट्ठा में, आपकी बुक्स में हो तक हो सकता है कि इतना डीप ना बताया हो। ओके, चलिए, व्यापार खाता क्या होता है? व्यापार खाते से आशय, अ, उन लेन देनों से होता है जो वस्तु को क्रय करने, तैयार करने से लेकर के और विक्रय करने से संबंधित हो, यानी सिर्फ और सिर्फ क्रय और विक्रय प्लस निर्माण, यानी ये निर्माण, ठीक, और निर्माण किया गया हो और साथ में क्या हो, क्रय और विक्रय हो, जिसमें, आ, इसका समावेश होता है, तो उसको हम कौन सा खाता कहते हैं, व्यापार खाता कहते हैं। और आज बनाना 100% सीख जाओगे, क्या कैसे करके सीखोगे वो 2 मिनट का बस वेट कर लो। लाभ हानि खाता किसे कहते हैं? वह खाता जिसमें सकल लाभ में से अप्रत्यक्ष व्ययों को घटाया जाए, सकल लाभ में से अप्रत्यक्ष व्ययों को घटाया जाए, उसे हम क्या कहते हैं, लाभ हानि खाता कहते हैं। और इससे शुद्ध रूप से हमको लाभ और हानि का पता चलता है। इसके द्वारा बताए गए लाभ पर ही व्यापारी का पूरा पूरा हक होता है, पूरा अधिकार होता है। व्यापार खाते से निकलने वाला सकल लाभ व्यापारी के पिताजी का नहीं होता है। ओके, ये लिख मत देना, पिताजी का नहीं होता है। <laughs> व्यापार खाते से निकलने वाला जो सकल लाभ होता है उसमें बेटा अप्रत्यक्ष व्ययों को और घटाना होता है। ठीक है, आर्थिक चिट्ठा ये व्यापार की आर्थिक स्थिति बताता है, यानी दोनों पक्ष का योग कैसा आता है, बराबर आता है। और इनकी जो पूरी थ्योरी है उसमें टाइम बर्बाद करने से कोई फायदा नहीं है। हालांकि सरल तरीके से यहां पर हमने प्रेजेंट कर दिया, बाकी, अ, विस्तार से इसकी थ्योरी की जो पीडीएफ है उसमें लिखा हुआ है। ओके, आप देख लीजिएगा, और ये पेड क्लास की वीडियो बनेगी। चलिए अब हम बात करते हैं कि अंतिम खाते का सबसे सरल तरीका क्या है। अधिकांश, अ, कॉलेजेस में, कोचिंग्स में, अ, गुरुजी कहते हैं इसको रट लो कि व्यापार खाते में दु-, मुश्किल से 6-7 एंट्रीज आती हैं और लाभ हानि में भी 10 15 20 आती हैं और बाकी जो कुछ बचेगा आर्थिक चिट्ठा में आता। आप बिल्कुल ऐसा नहीं करेंगे, आप एक नई ट्रिक सीखिए। क्या सीखना है देखो, चलिए तीनों को बनाना हम सिखाएंगे। ठीक, आप ये करिए, अब निर्माणी खाता बहुत कम बच्चों को आ, कभी अब आ गया तो आ गया, नहीं तो ये तीन चलेंगे, ठीक है। देखो इन तीनों की क्या है ट्रिक, एक कहानी सुनाते हैं और उस कहानी से अंदाजा लग जाएगा कि कौन सी एंट्री व्यापार खाते में जाती है, कौन सी एंट्री लाभ हानि खाते में जाती है, कौन सी एंट्री आर्थिक चिट्ठे में जाती है, ठीक है। चलिए हम सब लोग थोड़ी देर को व्यापारी हो जाते हैं। जब व्यापारी अपने आप को मानोगे तो commerce जल्दी समझ में आएगी, ठीक है। क्या करना है हमारे लिए कि हम सब लोग मिलकर के एक फर्नीचर की शॉप खोलते हैं। ये दुकान हम लोगों की है, ये इसका गेट है और अंदर पूरा कारोबार चल रहा है, लोग इसमें पूरा अपना कारोबार कर रहे हैं, सब काम कर रहे हैं, ठीक। देखो हम क्या करते हैं कि यहाँ पर फर्नीचर का निर्माण करके, क्या करके, निर्माण करके और उसका क्या कर रहे हैं, विक्रय कर रहे हैं, ठीक। विक्रय क्यों कर रहे हैं? लाभ कमाने के लिए। और लाभ से हमारी क्या हो रही है, पूंजी में वृद्धि, ठीक। इस तरीके से समझो, तुरंत समझ में आएगा। बेटा हम सब लोग फर्नीचर का एक व्यापार कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? फर्नीचर का व्यापार, ठीक। और जब हम फर्नीचर का व्यापार करेंगे तो क्या-क्या होगा, अंदाजा लगाइए, कल्पना कीजिए। सबसे पहले हमारे पास में जितना गोडाउन में माल रखा हुआ होगा वो सब घचाघच यहां पर गोडाउन में भरा हुआ होगा। तो भाई वो माल सब हमारा प्रारंभिक रहतिया या अंतिम रहतिया, वही तो कहलाएगा। तो प्रारंभिक और अंतिम रहतिया वो दोनों चीजें कहां जाएंगी, व्यापार खाते में जाएंगी, ठीक है। दूसरी चीज, हम जितना भी माल बना रहे हैं तो उसके लिए हो सकता है कुछ कच्चा माल हमको खरीदना पड़े, तो भाई माल तैयार करने के लिए जितना माल खरीदना पड़ेगा वो कहाँ जाएगा, व्यापार में जाएगा। अच्छा, माल खरीद करके ला रहे हैं तो ढुलाई अगर हमको देनी पड़ेगी तो वो सब ढुलाई, जब तक यहाँ पर आएगी तब तक हमारी कहाँ जाएगी, व्यापार खाते में जाएगी। अच्छा, यहाँ पर मशीनें चल रही वो बिजली खर्च करेंगी, ईंधन, गैस, कोयला इत्यादि खर्च करेंगी, वो सब चीजें कहाँ जाएंगी, व्यापार खाते में जाएंगी। तो आप समझने का प्रयास कीजिए कि वो माल जो हम बना रहे हैं वो जब हम बेचेंगे तो वो कहां जाएगा, वो व्यापार खाते में ही जाएगा। ओके, तो यहां पर एक सीधा सा सिद्धांत है कि जितनी यहां पर काम हो रहा है कारखाने में, उससे संबंधित जितने भी लेन देन होंगे वो सब के सब कौन से खाते में जाएंगे, व्यापार खाते में। इसका मतलब है कि सिर्फ और सिर्फ व्यापार खाते में क्या आता है, तीन चीजें आती हैं, क्रय, विक्रय, प्रत्यक्ष व्यय, ठीक। क्रय, विक्रय, प्रत्यक्ष व्यय। अब ये प्रत्यक्ष व्यय क्या होते हैं, ये बड़ी कठिन चीज आ गई। कुछ नहीं है कठिन। प्रत्यक्ष व्यय का मतलब है कि वो खर्चे जितने भी होंगे जो सब उत्पादन में लगा दिए जाएंगे, यानी उनका हिस्सा उत्पादन में लगा दिया जाएगा, उन व्ययों को हम कौन से व्यय कहते हैं, प्रत्यक्ष व्यय कहते हैं। और लाभानी खाते में क्या आता है, सिर्फ आते हैं अप्रत्यक्ष व्यय। अप्रत्यक्ष व्यय कौन से होते हैं, जो बिक्री से संबंधित हों। इसे हटा दें, चलिए हटा ही दें इसके लिए, तब समझाते हैं। अप्रत्यक्ष व्यय हमेशा संबंधित होते हैं क्या? बिक्री के बाद में, ठीक। और ये जो होते हैं प्रत्यक्ष व्यय, ये कहां होते हैं? बिक्री से पहले, यानी जिस चीज का हम बिजनेस कर रहे हैं। अब देखो पेपर में बहुत सारी एंट्रीज आएंगी, तुमको कोई एंट्री नहीं रटनी है, सिर्फ ये देखना है कि वो जो कह रहा है वो बिक्री से पहले का है, व्यापार खाते के डेबिट में डालोगे। अगर बिक्री के बाद का है तो कहां डालोगे? लाभ हानि के डेबिट साइड में डालोगे। ना मानो तो प्रैक्टिकल करके देख लो। व्यापार खाते में सबसे पहले नंबर पे जो आता है वो क्या आता है? प्रारंभिक रहतिया। प्रारंभिक रहतिया किसे कहते हैं? प्रारंभिक रहतिया जो बिका नहीं है माल, जो हमारे गोडाउन में रखा हुआ है। किससे है? बिक्री के बाद का है, पहले का? पहले का है। अंतिम रहतिया वो भी बिना बिका हुआ है, कहां पर है? यहीं पर जाएगा व्यापार खाते में। क्यों? क्योंकि बिक्री से पहले का ही है। किराए बिक्री से पहले का है। किराए पर ढुलाई बिक्री से पहले की है। मजदूरी किसे कहते हैं मजदूरी? जब कोई मजदूर हमारे यहां पर काम करके और कोई प्रोडक्शन करता है तो बिका तो है नहीं, तो मजदूरी कहां जाएगी? यही व्यापार खाते में। ढुलाई, ढुलाई किस पर? किराए पर लिखी हुई होगी तो इधर आएगी व्यापार खाते में, और विक्रय पर लिखी होगी समझ लो अप्रत्यक्ष व्यय में आ जाएगी, ठीक है, ये इधर लाभ हानि खाते में आ जाएगी। कोयला, गैस, बिजली, ये सब चीजें कब यूज होती हैं? कोयला, गैस, बिजली, ये सब किसी वस्तु को बनाने में खर्च होती हैं, इसलिए सब कौन से में आ जाएंगी? व्यापार खाते में आ जाएंगी, ठीक है। और इसके बाद में भाड़ा, और वो भी किस पे? किराए पर, तो समझ लो इधर आ जाएगा, यानी किराए, विक्रय, प्रत्यक्ष व्यय, ठीक, ये तीन चीजें व्यापार खाते में आती हैं। और लाभ हानि खाते में बहुत सारी चीजें आएंगी जो बिक्री के बाद की होंगी, ठीक, या बिक्री को करने के लिए होंगी, यानी बिक्री से रिलेटेड होंगी, ठीक, वो आती हैं कहां? यहां पर। और आर्थिक चिट्ठा में संपत्तियां और दायित्व दो चीजें आती हैं, तो उस पर तो उसको तो बच्चे बहुत आसानी से बना लेते हैं, इतना टफ नहीं है। दिक्कत यहां पर होती है कि एक दो एंट्री ऐसी होती है कि वो लाभ हानि खाते में डालें या व्यापार खाते में डालें, ये कैसे क्लियर करें। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका यही है जो हम बता रहे हैं। जब एंट्रीज को डालोगे, अभी हो सकता है ये नया नया है इसलिए आपको बात हो सकता है बहुत अजीब सी लग रही हो कि प्रत्यक्ष व्यय ही नहीं समझ पा रहे हो। चलिए हम बताते हैं प्रत्यक्ष व्यय क्या है। हम लोग गए और दिल्ली से एक मोटरसाइकिल परचेज करके लाए और मोटरसाइकिल हमको मिली पचास हजार रुपए में, और हम उसको लेकर के आए लखनऊ तक। और लखनऊ में जब मोटरसाइकिल को लेकर के आए तो पता चला कि पांच हजार रुपए का हमारा तेल खर्च हो गया, ऑयल खर्च हो गया, या रास्ते में खा पी गए। अब कोई लखनऊ में आकर के कोई व्यक्ति पूछता है कि भाई मोटरसाइकिल कितने की लाए हो, हम कहते हैं हम लाए भाई पचपन हजार रुपए की। नहीं कहोगे पचास हजार की लाए, अगर बोलोगे पचास की लाए तो ये भी बताओगे यहां तक का आने का पांच हजार और खर्च हो गया। कुल मिलाकर के इंडिकेट यही करोगे कि पचपन हजार रुपए की मोटरसाइकिल है ये।
एक मशीन जो आप एक लाख रुपए की परचेज करके लाए और उस मशीन को फिट कराने में तुमने दस हजार और खर्च कर दिया अपने घर पे आके। कोई व्यक्ति कहता है ये मशीन कितने की है, तो आप बोलते हो ये भाई एक लाख दस हजार रुपए की है। ऐसा क्यों है? बेव्यय जो निर्माण से संबंधित हो, उस वस्तु से संबंधित हो, यानी जब तक वो चलना पड़े तब तक वो सारे व्यय उसकी कीमत में जुड़ते हुए चले जाते हैं। ठीक यहां पर इसी प्रकार से व्यापार से रिलेटेड जितनी भी चीजें होती हैं वो सब प्रत्यक्ष का रूप होती हैं। जैसे ये पेन, ये जब पेन बनाया है तो इस पेन को बनाने में प्लास्टिक लगी हुई है, प्रत्यक्ष खर्चा है। इसको पिघलाया गया होगा, प्रत्यक्ष खर्चा है। जिस मजदूर ने इसे बनाया उसको मजदूरी दी गई होगी, प्रत्यक्ष है। इसका विज्ञापन कराया होगा, अप्रत्यक्ष है। क्यों दिख रहा है इसका विज्ञापन कितने का हुआ कितने का नहीं हुआ? अब तुम सोचोगे ये भी नहीं दिख रहा है मजदूरी इसकी कितने की, लेकिन अनुमान तो लगा सकते हो कि हाँ इसको किसी ने बनाया होगा, उसे मजदूरी दी गई होगी, विज्ञापन जरूरी नहीं हुआ हो। ठीक है, तो इस तरह से समझेंगे सारे में जो खर्चे अप्रत्यक्ष व्यय से संबंधित होंगे वही लाभ हानि में जाएंगे, जो प्रत्यक्ष होंगे वो सब यहां पर आ जाएंगे। और प्रत्यक्ष कौन से होंगे? जो या तो क्रय से निर्माण संबंधित होंगे या विक्रय संबंधित होंगे या निर्माण से संबंधित होंगे। ठीक है, अब क्रय खाते में इसीलिए मात्र गिनी चुनी एंट्रीज जाती हैं और उनके लिए हम यहां पर बता दें वो कौन-कौन सी होती हैं क्रय में। देखो सबसे पहले तो आ जाता है प्रारंभिक रहतिया। ठीक, इनका नमूना भी हमने आपको जो नोट्स दिया है पीडीएफ उसमें सब क्लियर है। देखो प्रारंभिक रहतिया हो जाता है, फिर क्या होता है, क्रय होता है, फिर क्रय वापसी होती है इसी क्रय में से। ठीक है, क्रय यहाँ लिख देंगे, वापसी घटा करके तब हम बाहर डाल देंगे। इसके बाद में होता है केवल अगर भाड़ा लिखा है तो इसका मतलब वो क्रय पे ही माना जाता है, या लिखा होता है भाड़ा क्रय पर। ठीक है, फिर ढुलाई लिखी हुई होती है, ढुलाई कहीं कहीं पर आयात शुल्क लिखा हुआ होता है, तो आयात शुल्क का मतलब क्या होता है, खरीदने से संबंधित होता है, इसलिए वो लाभ हानि के में ना जाकर के यहीं पर आ जाता है। ठीक है, जिसे इंपोर्ट ड्यूटी भी कभी-कभी लिखा हुआ होता है, इंपोर्ट ड्यूटी। ठीक है, तो इंपोर्ट ड्यूटी के नाम से भी यहीं पर यह होता है। और इसके बाद में मजदूरी, मजदूरी किसे कहते हैं भाई, कोई बस मजदूर काम कर रहा है उसके द्वारा दी गई सेवा के बदले हम जो कुछ भी उसे देते हैं वो हमारी मजदू-, वो उसकी मजदूरी कहलाती है। तो मजदूरी, और इसके अलावा क्या होता है, कोयला, गैस, ठीक, कहीं पर भी कारखाने का व्यय, कारखाने का व्यय या खर्च करके कहीं पर लिखा हुआ हो, ये सारी चीजें आपको कहां पर मिलेंगी, व्यापार खाते में मिलेंगी। और वो सब खर्चे जो किसी भी वस्तु को बेचने से संबंधित हों, यानी विक्रय के बाद के हों, या विक्रय से संबंधित हों, वो सब के सब अप्रत्यक्ष व्यय कहलाते हैं। प्रत्यक्ष वो होते हैं जो निर्माण से संबंधित होते हैं, अप्रत्यक्ष व्यय होते हैं जो लाभ हानि से संबंध, जो बिक्री से संबंधित हैं, ठीक है, उनको अप्रत्यक्ष कहते हैं। अब इसमें वेतन है, वेतन कैसे देते हैं? नौकर को देते हैं। नौकर क्या होता है? दुकान पे जो माल तैयार है उसको खरीदा बेची करवा रहा है, अंदर बाहर कर रहा है, ग्राहकों से बात कर रहा है, तो उसके लिए वेतन दिया जाता है, ठीक। उसको मजदूरी नहीं दी जाती है, मजदूरी तो बनाने वाले को दी जाती है, इसलिए व्यापार खाते में आता है। और यहाँ पर वेतन है, टेलीफोन व्यय है, प्रकाश व्यय है, ठीक, बिजली व्यय है, कार्यालय व्यय है। अब ये कारखाना व्यय तो इधर आ जाता है, कार्यालय व्यय यहाँ पर इसीलिए आते हैं, ठीक है। और इसके अलावा भाड़ा बिक्री पर है, भाई बिक्री का मतलब है जाहिर सी बात है कि इसमें आ जाएगा। कमीशन है, छूट है, डिस्काउंट है, ब्याज है, ये कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो माल को बनाने से संबंधित हो। ये सब चीज़ें होती हैं क्रय विक्रय और उसके बाद की चीज़ें होती हैं, ठीक है, इसीलिए ये सब इधर आ जाती हैं। यात्रा व्यय है, डूबत ऋण है, कमीशन है, ये सब लाभ हानि की ही अमाउंट्स हैं, ठीक है, जो लाभ हानि में जाने वाली ये सारी एंट्रीज हैं। अब इस तरह से व्यापार खाता और लाभ हानि खाता, इन दोनों के लिए इस वीडियो कम से कम दो बार देखना, बहुत कुछ आपको नया आ, समझ में आएगा। और इसके बाद में आता है आर्थिक चिट्ठा। तो आर्थिक चिट्ठे में दो तरीके हैं समझने के। संपत्तियों के लिए तो वैसे ही समझ जाता है बच्चा, लेकिन जब हमको अंतिम खाते बनाने होते हैं तो तलपट बना हुआ मिलता है, और तलपट मिलता है तो क्रेडिट और डेबिट दोनों ओर का उसका जो टोटल है वो बराबर हम लोगों को मिलता है। तो हम लोगों को क्या करना होता है, डेबिट और क्रेडिट दोनों का जो टोटल बराबर होता है उस बराबर वाले टोटल से हमको देख करके ये करना होता है कि भैया दायित्व पक्ष में केवल वही चीजें जाएंगी जो तलपट के क्रेडिट में दी हुई होंगी, और जो डेबिट में दी हुई होंगी वो संपत्तियों का बैलेंस होगा, लाभ हानि के डेबिट साइड का बैलेंस होगा और व्यापार खाते के डेबिट साइड का बैलेंस होगा। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिएगा। इसका अब न्यूमेरिकल हम यहीं से स्टार्ट करते हैं और आप तैयार हो जाइएगा, ठीक है। और इस वीडियो में जो आपने सीखा उन चीज़ों का ध्यान रखना कि क्रय से संबंधित क्या है, विक्रय से संबंधित क्या है, ओके। ये चीज़ें क्लियर हो गई तो व्यापार और लाभ हानि खाता क्लियर हो जाएगा। व्यापार लाभ हानि खाता हो गया तो आर्थिक चिट्ठा तो आराम से मिल ही जाता है। तो कैसा लगा ये वीडियो जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।